Hello guys, स्वागत है आपका TraEduTec YouTube channel पर। देश के दिग्गज कारोबारी Ratan Tata ने कोरोना के खिलाफ जंग में पाँच सौ करोड़ रुपए की मदद देने का ऐलान किया है। शनिवार को खुद Ratan Tata ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि टाटा ट्रस्ट कोरोना के खिलाफ युद्ध में पाँच सौ करोड़ रुपए की मदद देगा। इस फंड का इस्तेमाल स्वास्थ्य कर्मियों के लिए सुरक्षा उपकरण, रेस्पिरेटरी सिस्टम, टेस्टिंग किट्स खरीदने, संक्रमित व्यक्तियों के लिए मॉड्यूलर उपचार सुविधा विकसित करने, स्वास्थ्य कर्मियों और आम लोगों की ट्रेनिंग के लिए किया जाएगा। Ratan Tata ने कहा, कोविड नाइन्टीन संकट से लड़ने के लिए आपातकालीन संसाधनों की तुरंत आवश्यकता है। तो ऐसे रतन नवल टाटा जी के बारे में आज हम जानेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं। दुनिया की सबसे छोटी कार बनाने से पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हुए Ratan Tata भारत के एक बहुत ही प्रसिद्ध व्यापारी है। वे श्री जमशेदजी टाटा के पुत्र हैं। Ratan Tata टाटा समूह ग्रुप के अध्यक्ष हैं। टाटा समूह की स्थापना श्री जमशेदजी टाटा ने की थी। टाटा इनका सरनेम है। Ratan Tata आज भी अविवाहित पुरुष है। Ratan Tata बहुत ही शांत और शर्मीले किस्म के इंसान है। टाटा की खास बात यह है कि ये दुनिया के झूठी चमक धमक में भरोसा नहीं करते। Ratan Tata एक उच्च विचारों और उच्च कोटि के पुरुष है। Ratan Tata कई बार कहते हैं कि व्यापार का अर्थ यह नहीं है कि मुनाफा कमाना, बल्कि समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी को समझना होता है। Ratan Tata के दादा जी जमशेदजी टाटा ने मुंबई में सुप्रसिद्ध होटल ताज का निर्माण किया था। Ratan Tata भारत रेडियो और इलेक्ट्रॉनिक कंपनी लिमिटेड नेल्को के डायरेक्टर चार्ज पर भी रह चुके हैं। Ratan Tata भारत के टाटा समूह ग्रुप के अध्यक्ष पद पर भी रहे हैं। अभी वर्तमान में Ratan Tata समूह ग्रुप के चैरिटेबल ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं। टाटा दो हज़ार बारह में टाटा समूह के अध्यक्ष से सेवामुक्त हो गए हैं। Ratan Tata टाटा के सभी विभागों जैसे Tata steel, Tata motors, Tata consultants, Tata power, Tata tele services आदि टाटा के कंपनियों के अध्यक्ष के पद पर रह चुके हैं। Ratan Tata के समय टाटा समूह ने कई ऊंचाइयों को छुआ और आय राजस्व भी कई गुना कई गुना बढ़ा। इनका जन्म अट्ठाईस दिसंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस को सूरत, गुजरात में हुआ था। इनके पिता का नाम नवल टाटा है, जो श्री जमशेदजी टाटा के पुत्र थे। Ratan Tata की मां का नाम सोनू टाटा है। Ratan Tata की एक सौतेली मां भी है जिसका नाम सिमोन टाटा है। सिमोन का एक पुत्र है जिसका नाम नोएल टाटा है। Ratan Tata की शिक्षा मुंबई के कैपियन स्कूल से हुई और माध्यमिक शिक्षा कैथेड्रल एंड जॉन कानून स्कूल से हुई। इसके बाद हार्वर्ड हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से उन्नीस सौ पचहत्तर में इन्होंने advance management programme पूरा किया। Ratan Tata जी ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में की। शुरू में इन्होंने शॉप फ्लोर आदि पर वर्क किया। बाद में Ratan Tata जी ने समूह टाटा समूह और ग्रुप के साथ जुड़ जुड़ गए थे। उन्नीस सौ इकहत्तर में रतन की नेल्को कंपनी में डायरेक्टर पद पर नियुक्त हुए। उन्नीस सौ इक्यासी में जमशेदजी टाटा ने रतन को टाटा समूह का नया अध्यक्ष बनाया। रतन टाटा समेत टाटा इंडस्ट्री ने कई मंजिलें पाई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहली बार रतन टाटा के निर्देशन में टाटा मोटर्स ने एक भारतीय कार टाटा इंडिका को बाजार में उतरा था। इससे टाटा समूह की पहचान धीरे धीरे बढ़ती चली गई। इसके बाद Ratan Tata ने एक छोटी कार टाटा नैनो, जो भारत में बनी है, मार्केट में उतारी और जो भारत के इतिहास में सबसे सस्ती कार थी। इसके बाद Ratan Tata ने दो हज़ार बारह में टाटा के सभी प्रमुख पदों से सेवामुक्त होने की घोषणा की। टाटा अभी चैरिटेबल ट्रस्ट के अध्यक्ष का पद देखते हैं। Ratan Tata ने देश और विदेशों में भी कई संगठनों के साथ भी कार्य किया है और अपने बिजनेस को लेकर आगे गए हैं। भारत सरकार ने Ratan Tata को उनके भारत की आर्थिक क्षेत्र में योगदान के लिए सन दो हज़ार में पद्म भूषण और सर सन दो हज़ार आठ में पद्म विभूषण से सम्मानित किया। पद्म भूषण और पद्म विभूषण भारत देश के दूसरे और तीसरे राष्ट्रीय पुरस्कार है। Ratan Tata को कुछ संगठनों ने पुरस्कार से नवाजा है, जिनकी नामावली इस प्रकार है। मानद H E C Paris, automobile engineering की मानद डॉक्टर क्लेमसन विश्वविद्यालय, कानून की कानून की मानद उपाधि न्यूयॉर्क विश्वविद्यालय कनाडा, व्यापार की मानद उपाधि सिंगापुर मैनेजमेंट विश्वविद्यालय की तरफ से, मानद फेलो इंजीनियरिंग की रॉयल अकादमी, दो हज़ार दस के सबसे बड़े बिजनेस लीडर एशिया पुरस्कार, मानद नागरिक पुरस्कार सिंगापुर सरकार, साइंस की मानद उपाधि वारविक विश्वविद्यालय, प्रौद्योगिकी की मानद उपाधि Asian and Indian Institute of Technology, business administrator की मानद उपाधि ओहियो स्टेट विश्वविद्यालय। Ratan Tata से जुड़ी कुछ रोचक तथ्य। टाटा समूह के अंदर एक सौ दस कंपनी आती है, जिसमें टाटा चाय से लेकर पांच सितारा होटल तक, सुई से लेकर स्टील तक और लिकट किया नैनो से लेकर हवाई जहाज तक सब बनते हैं। Ratan Tata को पालतू जानवरों से बहुत ही लगाव है। टाटा को हवाई जहाज उड़ाना भी बहुत पसंद है। उन्हें इसके लिए लाइसेंस भी मिला है। Ratan Tata को भारत सरकार की तरफ से पद्म भूषण और पद्म विभूषण मिल चुका है। Ratan Tata को चार बार प्यार हुआ, लेकिन कभी शादी नहीं की, क्योंकि Ratan Tata और प्यार के बीच में कुछ अड़चने भी आई थी।
Ratan Tata का जन्म अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ छत्तीस को गुजरात के सूरत में हुआ था। पिता नवल और माता सोनू ने Ratan Tata को गोद लिया था। मात्र दस साल की उम्र में इनके माता-पिता इनसे अलग हो गए थे। तब नवल और सोनू ने इनका पालन पोषण किया था।